हिंदी कक्षा बारह, दिगंत भाग दो के पद्य भाग, पाठ नौ। जन जन का एक चेहरा एक के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर। आप बिहार बोर्ड के परीक्षार्थी हैं इंटरमीडिएट के तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें, क्योंकि बिहार बोर्ड के हिंदी के प्रश्न पत्र में आपको सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए गए होते हैं, जिसमें से पाठ से आपके बयालीस नंबर तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पाठ नौ है जन जन का चेहरा एक। इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्न इस प्रकार है। सामान्य जनता किससे उत्पीड़ित है? उत्तर होगा सी, शोषक वर्गों से। विश्व की जनता किससे आतंकित है? आतंकित है। उत्तर होगा ए, पूंजीवादी व्यवस्था से। भौतिकवादी व्यवस्था किसे बढ़ावा दे रही है? उत्तर होगा बी, बेरोजगारी। प्यार का इशारा का अर्थ है? उत्तर होगा ए, मानवतावादी दृष्टिकोण। मुक्ति बोध की कविता है? उत्तर होगा बी जन जन का चेहरा एक। जन जन का चेहरा एक से कवि का क्या तात्पर्य है? उत्तर होगा बी, पीड़ित और संघर्षशील जनता। ज्वाला कहाँ उठती है? उत्तर होगा सी, जनता के हृदय में। आज जनता किससे आतंकित है? उत्तर होगा सी, पूंजीवादी व्यवस्था से। मुक्ति बोध का जन्मस्थल कहाँ है? उत्तर होगा सी, मध्य प्रदेश। मुक्ति बोध ने सितारा किसे कहा है? उत्तर होगा ए, नेता को। ज्वाला कहाँ से उठती है? उत्तर होगा बी, जनता से। गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कब हुआ था? उत्तर होगा ए, तेरह नवंबर 1917 को। मुक्तिबोध की माँ का नाम क्या था? उत्तर होगा बी, पार्वती बाई। मुक्तिबोध के पिता का नाम क्या था? उत्तर होगा सी, माधव राज मुक्तिबोध। नए साहित्य का सूर्योदय शास्त्र के लेखक है? उत्तर होगा बी, मुक्तिबोध। कामायनी एक पुनर्विचार की रचयिता है? उत्तर होगा सी, मुक्तिबोध। कौन सी कृति मुक्तिबोध की है? उत्तर होगा ए, चाँद का मुंह टेढ़ा है। कौन सी कृति मुक्तिबोध की नहीं है? उत्तर होगा डी, सीपियों पर धूप यानी भरी भरी खाक धूल, चाँद का मुंह टेढ़ा है, नई कविता का आत्मसंघर्ष मुक्तिबोध की है, जबकि सीढ़ियों पर धूप इनकी रचयिता नहीं है। कौन सी कृति मुक्तिबोध की है? उत्तर होगा डी, चाँद का मुंह टेढ़ा है। कौन सी रचना मुक्तिबोध की नहीं है? उत्तर होगा बी, बिहारी पूर्व मूल्यांकन।
मुक्तिबोध किस सप्तक के कवि थे? उत्तर होगा ए, तार सप्तक। मुक्तिबोध ने किसका संपादन किया है? उत्तर होगा बी, नया खून। काठ का सपना किसके द्वारा लिखी गई है? उत्तर होगा ए, गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा। जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता किसकी रचना है? उत्तर होगा बी, गजानन माधव मुक्तिबोध की। मुक्तिबोध ने किस विश्वविद्यालय से एमए किया? उत्तर होगा डी, नागपुर विश्वविद्यालय से। मुक्तिबोध ने नागपुर से निकलने वाली किस पत्रिका का संपादन किया? उत्तर होगा सी, नया खून। मुक्तिबोध ने दिग्विजय महाविद्यालय राजनांदगांव में प्रधानाध्यापक के पद पर कब काम करना प्रारंभ किया? उत्तर होगा बी, उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में से। मुक्तिबोध ने नागपुर के प्रकाशन तथा सूचना विभाग में किस रूप में नौकरी की? उत्तर होगा ए, पत्रकार के रूप में। मुक्तिबोध निराला किस तरह के कवि हैं? उत्तर होगा सी, क्रांतिकारी कवि है। मुक्तिबोध के कविता संग्रह का नाम क्या है? उत्तर होगा बी, चाँद का मुंह टेढ़ा है। मुक्तिबोध के अनुसार ज्वाला कहाँ से उठती है? उत्तर होगा ए, जनता से। अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक के कवि के रूप में कौन सामने आए? उत्तर होगा सी, मुक्तिबोध। कौन सी कृति मुक्तिबोध की नहीं है? उत्तर होगा डी, बिखरे मोती। कौन सी कृति मुक्तिबोध की नहीं है? उत्तर होगा बी, चंद्रगुप्त। कौन सी कृति मुक्तिबोध की है? उत्तर होगा डी, मुकुल। एक साहित्य की शायरी किसकी रचना है? उत्तर होगा सी, मुक्तिबोध की। मुक्तिबोध की आलोचना पुस्तकों के नाम लिखी। उत्तर होगा डी, उपयुक्त सभी है। कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, आखिरी रचना क्यों, समीक्षा की समस्याएं, एक साहित्य की डायरी, ये सभी उनकी आलोचना पुस्तक है। अगला है, किस कविता में ये पंक्ति आई है? एशिया के, यूरोप के, अमेरिका के भिन्न भिन्न वास स्थान, भौगोलिक ऐतिहासिक बंधनों के बावजूद सभी ओर हिंदुस्तान, सभी ओर हिंदुस्तान। ये उत्तर होगा बी, जन जन का चेहरा एक। जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? उत्तर होगा ए, गजानन माधव मुक्तिबोध। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध का निधन कब हुआ था? उत्तर होगा सी, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ चौसठ को। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर होगा डी, श्रेयापुर ग्वालियर, मध्य प्रदेश में। कवि मुक्तिबोध के माता पिता का नाम क्या था? उत्तर होगा ये पार्वती बाई एवं माधव राज मुक्तिबोध। मुक्तिबोध के कविता संग्रह का नाम बताएं। उत्तर होगा डी, उपयुक्त सभी है। तार सप्तक, चाँद का मुंह टेढ़ा है, भरी भरी खाक धूल। मुक्तिबोध के कथा साहित्य का नाम लिखिए। उत्तर होगा डी, उपयुक्त सभी, यानी काठ का सपना, विपात्र, सतह से उठता आदमी। किस कविता में उद्धत है कि आशामयी लाल लाल किरणों से अंधकार चीरता सा मित्र सा स्वर्ग एक, जन जन का मित्र एक। उत्तर होगा ये जन जन का चेहरा एक। नेक्स्ट पार्ट है अधिनायक। इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर आपको अगले वीडियो में बताए जाएंगे। यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.